हमारे आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि बैच फाइल्स क्या होती है and what is the basic use of a batch programming concept चल यह शुरू करते हैं पहरे हम लोग डिस्कस करें हैं आखर यह बैच फाइल्स क्या है और बैच फाइल्स का concept कहां से आया programming की initial stage पे प्रोग्रामर्स होते थे उनको हर इक चीज़ के लिए बार बार codes लिखने पड़ते थे या commands लिखने पड़ती थी उस stage में सबसे बड़ी difficulty programmers के लिए होती थी कि उनको उन commands को बार बार लिखना पड़ता था उनलों के पास कोई tools नहीं होते थे कोई icons नहीं होते थे जहां से वो directly tap करके उन applications को run कर सकें और कभी कभी तो ऐसा होता था कि system की starting के साथ ही उनलों को कुछ set of programs को एक साथ run करना होता था जिसके लिए उन लोगों को उन commands को लिखना पड़ता था जो कि बहुत time taking और lengthy task होता था इसके लिए batch programming का concept apply करा गया batch programming में हम लोग क्या करते हैं we have some command line interface and that command line interface we simply type all all type are all commands that we want to run again and again फिर हम लोग उसको batch file में store कर देते हैं और यह batch file क्या करती है जैसे हम लोग अपनी batch file को execute कर देते हैं यह अपनी अंदर stored सारी commands को यह सारे task को उसी sequence order में run करने लगती हैं जिससे की user का task बहुत आसान हो जाता है हम लोग अपनी batch files के through काफी सारे operations को perform कर सकते हैं for example you have to open a software और you want to show a pop up message to your user और suppose करिए आपकी computer की application आपकी computer की display में से कोई particular shortcut icon remove हो गया है और आप चाहते हैं कि वहाँ पे एक temporary shortcut icon आ जाए उस application को execute करने के लिए तो इन सारी situations के लिए हम लोग use कर सकते हैं batch programming का तो चलिए आगे देखते हैं कि हम लोग कैसे use करेंगे batch programming को चलिए अब हम लोग सीखेंगे कि हम लोग कैसे बनाते हैं batch files पहला concept तो चलिए हम लोग अपनी batch file create करते हैं batch file create करने के लिए हम लोग अपनी notepad application का use करेंगे ठीक है because जो जितनी भी batch files होते हैं वो simple से text editor पर लिखी जाती है और उनको हम लोग store करते हैं .bat extension के साथ fine अब सबसे पहले हम लोग discuss करेंगे कौन-कौन से keywords हम लिए यहां पर यूज करते हैं अपनी batch programming के लिए सबसे पहले keywords जो हम लोग use करते हैं batch programming के लिए it is echo अभी जो echo keyword होता है अगर इसको आट के साथ use कर रहे हैं तो यह हम लोग के batch programming को initialize करता है और यह display में window को hold करने का काम करेगा तो आपको लितना है add echo off आगे क्या करेंगे हम दो आगे मुझे मैं लिजे message लितना है echo suppose I want to give a title to my file मुझे पनी file को title देना है title कहां पर display होगा the title will be display हों का title bar of my page title bar of the page means the title bar of my command prompt तो जो वहां पर इस जगे पर जो क्यों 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 होगा title का text होगा तो मैंने लिखा title first batch program program fine now after that suppose I want to write some more text मुझे कुछ text display भी तो करना होगा युज तो मुझे मुझे hello you are watching computer computer dot in fine अब होगा क्या चले safe करके देखते है save as पर आए और मैंने की file को store कर रहा है batch one dot sorry batch one dot dot save करते हैं तो आप देख सकते हैं हमारी batch file यहाँ पर आ चुकी है यह आपको टूल बाला icon लिख रहा है यह batch file का एक आप कह सकते हो icon होता है जैसे हम लोग इसमें double click करने आप में देखे command window open भी आपको पर प्वी और भी तुरंड क्या होगे डिसपीर होगे इसमें से ठीक है reason क्या है इसके पेशे का because आम लोगा जो जो बाच फाइल है वो इस लिच पर पॉस नहीं लह रही है आप देख सकते हैं जो मैंने टाइटल बे लिखादा, एक बार मैं Notepad file ओपन तरगा आपको देखा जिता हूँ चले देखते हैं side-by-side compare करके, जो मैंने टाइटल बे लिखादा वो यहाँ पर visible है, जो मैंने text लिखादा, echo के अंदर वो यहाँ visible है और इसके बाद क्योंकि मैं उसको pause कर आवा इसलिए क्या बोल रहा है, प्रिस अनी key to continue Now let's do a thing, suppose, I want user to see this message first Now I want to ask him, echo, press any key to start paint program मैंने उसके कहा कोई भी key press करो अगर आपको paint program open करना है तो, fine, फिर मैंने उसको कर दिया pause फिर मैंने keyword लिखा start, अब यहाँ पर जो start keyword ही बहुत important keyword है अगर हम लोग को किसी भी file को, किसी भी folder को, या किसी भी directory को open करना है या किसी भी application को run करना है, execute करना है, इसके लिए हम लोग use करते है start keyword का अब start keyword के आगे, जिस भी file का, folder का, path assign करोगे, यह उस file को open कर देगा बट यहाँ पर tricky चीज़ जो आपको याद रखने है, tricky चीज़ क्या है, कि जब हम लोग dos commands की बात करते हैं हम लोग command prompt की बात करते हैं, तो यहाँ पर कुछ application उसका अपने custom name होता है for example, हम लोग dos की language में ms word को कहते है, win word, paint program को कहते है, pbrush अब इसको मैं क्या करूँगा, simply, wash करके, save कर दूगा, fine, चलिए देखते हैं, क्या होता है मैंने इस program को open जड़ा, इसने बुला, hello, you are watching computer.me, press any key to continue, मैंने press किया इसने बुला, press any key to start paint program, मैंने प्रेस किया, और यह देखिए, यह क्या हुआ, paint program सब्सक्राइब पर open हो गया, fine इसने paint program automatically open कर रहा है, suppose I want to add a few more codes here, मैं चाहता था कि इसी तरीके से क्या करे, मेरा mozilla firefox browser open कर दे या, फिर ms word open कर दे, तो चलिए हम लोगे ms word को open करते है safe वर के देखते हैं, क्या होता है, और मेरा ms word open हो गया, आप देख सकते हैं, अगर इसी तरह से मुझे कोई और application should open कर रहा है, तो मैं simply use application का यहाँ पर नाम दे दूगा, जोलिए try करते हैं, मुझे बैचे firefox का नाम नहीं पता है, कि firefox का नाम दिया, बट मुझे try करना हूँ simply firefox, ओ वाउ, now as you can see, इसने मेरा firefox browser भी open कर दिया, चिके तो यहां से आपको clearly समझ में आ रहा होगा, कि आपको गर keywords पता हैं, इन programs के, तो आप easily, उन keywords के through अपने लिए batch file create कर सकते हैं, suppose, daily I want to open 3 applications after time, मुझे माले जिए daily 3 applications पर काम करना हूँ और मुझे बार बर महनुप करना हूँ पड़ती हूँ, मुझे एक एक application को on करना पड़ता है, time taking process हुदा मेरे लिए, इसके लिए में क्या करूँगा, मैं simple सी batch file बनाऊँगा, तो यह आज मैं आपने batch file बनाता हूँ, जो मुझे जुबस बे रोज good morning wish करेगी, तो मैंने batch file बनाई, मैंने लिखा echo, sorry, first मैंने title दिया, let's say title भी welcome, फिर मैंने लिखा echo, good morning, then suppose I want to change the line, to clean line कैसे change करें, फिर जे echo लिखा मैंने लिखा, echo, press any key, to run your, oh sorry, applications, फिर मेंने लिखा, pause, फिर मेंने लिखा, start, win word, start, firefox, start, सब्सक्राइब नोटपाड सब्सक्राइब पॉस अंधिन एग्जिट अब समझते हैं एग्जिट का मतलब क्या है जैसी मेरे यह तीम प्रोग्राम जोपन होगा यह फिर से मुझसे बोलेगा प्रेस एनी की तो दन दा अप्लिकेशन और से प्रेस एनी की तो कंटिन्यू जैस करते हैं मतलब यह विद्वो आटमेटिकली क्लोज देगी मुझसको क्लोज करने के रिकामेंट नहीं पड़ेगी तो यह जो भी ट्राइक करके देखते हैं कैसे वर्क करता है यह मैं इसको फाइट को सेव करा अप्लोज करा और ओपें करा इसने का गुड़ मॉनिं प्रस इ प्रस करा एंटर और एक तो टीन सारी आप्लिकेशन ओपन हो गई अब चली जड़ा वापस मुड़ के देखते हैं कि जो हमारा डॉस था इसमें क्या राया समते कि फिर सी मेसेज आरा प्रस अनिकी टू कांटिनू मैंने प्रस करा और यह क्या होगी आप्लिकेशन हमारी क्ल एक फाईल कॉपी करने दा प्रोग्राम या एक सिस्तम शिडाउन करने दा प्रोग्राम या इसका जी तो और मुल्टिपल प्रोग्राम कैसे क्येट कर सकते हैं कब तक कह के लिए स्टे टिवन, आन सब्स्क्रारइब मैं चानिक थांग्ईू थांग्ग्यू, थांटियू, झाल झाल